दरअसल मैं एक अलग ही स्क्रिप्ट लिख रहा था, फिर न जाने इस तरह का विचार आया। नमस्ते, मैं हूं परमेश्वर और आप देख रहे हैं The Sky. दोस्तों, आज का टॉपिक होगा कि जिम्मेवार कौन। दोस्तों, आज के समय पर गौर करें तो हम पाएंगे कि आज के समय में लोगों के पास बहुत कम समय है। आज के समाज में तरह तरह के लोग देखने को मिल जाएंगे। एक तो वह जो पुराने समय और पुरानी विचारधारा रखने वाले, और दूसरी वे जो बिल्कुल नए समाज में नए अंदाज में नए तरीके से जी रहे हैं या जीने वाले। अब लोगों से याद आया मंथरा और शकुनी टाइप के लोग। यह जो लोग हैं समाज को और खोखला बनाए जा रहे हैं। आज के समय में, आज के समय से ही नहीं, यह ramayan और महाभारत काल से, से सक्रिय हैं। मैं बात कर रहा था श्री रामचंद्र जी की वनवास का। उनके पीछे जिम्मेवार कौन थी, माता कैकेयी या मंथरा? बात कर लें तो माता कैकेयी कौशल्या से अधिक श्री रामचंद्र जी से प्रेम करती थी। साथ ही साथ जो मंथरा जो आई बीच में और उन्होंने कैकेयी का ब्रेन वाश कर दिया। कैकेयी का ब्रेन वाश करने के कारण कैकेयी ने अपने भरत, भरत को ब-, क्या नाम है कि राज तिलक राज्याभिषेक के लिए राजा से कहा। वो कहा ही नहीं, बहुत सारा तमाशा हुआ उस ramayan काल में। जो आप वहाँ का दृश्य देखेंगे तो बेशक समझेंगे। मुझे यहाँ पे समझाना था कि ये, उम, यहाँ पे समझाना ये था कि जिम्मेवार कौन है, माता कैकेयी या फिर वो मंथरा। जिम्मेवार कौन है? श्री रामचंद्र जी को र-, क्या नाम है कि वनवास ले जाने के लिए और भरत को राज्याभिषेक कराने के लिए। आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि अगर आप ramayan सेक्शन में ये राज्याभिषेक देखे होंगे या वनवास देखे होंगे, अ, तो आप गौर किए होंगे कि वहाँ पे जिम्मेवार कौन है, मंथरा है या कैकेयी है। इस या फिर आप बताइए यहाँ पे कि जिम्मेवार कौन है, मंथरा है अथवा कैकेयी। Thank you.